विश्वास की घोशना मैं घोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलोकिक हूँ मैं घोशना करता हूँ कि मैं केवल अपने अपने परिवार और अपने भविश्य पर विश्वास और जीत के सकारात्मक शब्द बोलता हूँ मैं अपनी परिस्थिती का वर्णन करने के लिए अपने शब्दों का उप्योग नहीं करता बलकि मैं अपनी परिस्थिती को बदलने के लिए अपने शब्दों का उप्योग करता हूँ मैं अपने पक्ष में अच्छे ब्रेक, चंगाई और बहाली का अहवान करता हूँ मैं इश्वर से ये बात नहीं करता कि मेरी समस्याएं कितनी बड़ी है इसके बजाए मैं अपनी समस्याओं से बात करता हूं कि मेरा इश्वर कितना बड़ा है यहां मेरी घोशना है डिव्य स्वास्थ्य की स्वीक्रोक्ती, मसीह मेरे जीवन की महिमा है, इसीनिये बिमारी और मृत्यू मेरा हिस्सा नहीं हो सकती कोई भी मुझ पर आक्रमन नहीं कर सकता या मेरे विरुद नहीं आ सकता क्योंकि मैं स्वर्ग दूतों की सेना से घिरा हुआ हूँ, मेरा स्वास्थ्य, वित्त और परिवार इश्वर की आत्मा की सुरक्षा में सुरक्षित है, आमेन मेरे पास वह होगा जो मैं कहूँगा, येश्व के नाम में योहन 14-13 मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं धनी हूँ, मैं शक्ति शाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ, मैं इश्वर और मानवजाती का कृपापात्र हूँ, मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ, ना कि जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने ईश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ, मैं अपने प्रभू के दर्बार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ, मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फलुद्बन करता हूँ मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बुड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहोंगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वह येशु के नाम में सम्रिद्ध होता है चीजें हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसीह येशु में हर अध्यात्मिक आशिरवाद का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ मेरी आत्मा में एक अंतरमन है मेरा अंतरमन सुनता है प्राप्ट करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है और मेरा शरीर पालन करता है येशु की नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का विनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा इस्पष्ट और व्यक्त हो मैं अपने शरीर के हर मैं अपने मनुभाव से बात करता हूँ, परिपूर्ण बनो, मसीह के मनुभाव की तरह, और मैं तुमें परमेश्वर के वचन से सरंखित होने की आज्या देता हूँ, मैं अपने सनायू और नसों से जीवन बोलता हूँ, मैं अपनी मास पेशियों और सनायू बंधन को ताकत मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ, मैं अपने फेफ़णों और उत्तकों से सामान्य वेंटिडेशन और परफ्यूजन अनपात बनाए रखने की बात करता हूँ, मैं अपनी किदनी, लिवर और अगनाशे को पूर्णता बोलता हूँ, मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है, मेरी हड्डियां जोड और कार्टिलेज सरेंखित मजबूत और द्रड है, मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उत्कृष्ट रूप से कार्य करते हैं, मेरी आखें इसपष्ट रूप से और पूरी तरह से देखती हैं, और मेरे कान काम करते हैं बहतनीन, मेरी वच्चा एक नवजाज शिशू और ईश्वर की सुंदर्ता की तरहे चिकनी और स्वस्थ है, मेरे बालों के रूम कस गए हैं, मैं अपने बालों को स्थिर रहने की आज्या देता हूं, और जहां व्रधी के आवशक्ता है, वहां मैं अपने रूम में विकास छोड़ता हू मेरे दान, मसूडे, जबडे की हड़ियां और टंत्रिका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबूत और परिपूर्ण हैं, मेरे सभी हार्मोन्स और नियूरो कैमिकल ट्रांस्मिटर्स एक दूसे के साथ पूर्ण सामग जस्य में हैं, और अपने कारियों को सामान्य रूप से निश्पादित कर रहे हैं, मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खाद्यपदार्थों को पचाने, अवशोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम हैं, और चया पचया अप्शिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सरजित होते हैं, मैं खाने, तकनीक, मीड जिया, शिठिलता, गपशप, आलस्य, अधिकनीन, सुस्ती और बाध्यकारी खरिदारी में सभी प्रकार के व्यसनों, शराब, निकोटिन, ड्रग्स, ड्वी घातुमान, अत्यरिक भोग को कैद करता हूं, और मसीह की आग्याकारिता में लेता हूं, जैसे येशू, वैसा ह इश्वन ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है, इस ये खाद्य पदार्थों, धूल, जानवरों, आदी ऐलर्जी का मुझे पर कोई अधिकार नहीं है, इश्वन ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है, मेरा पुरिश प्रजनन तं पर्याप्त मात्रा में और अच्छी गती शीर्ता वाले शुक्राणूं का उत्पादन और जमा कर रहा है, मेरा महिला प्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है, और जन्म तक भून की रक्षा और पोशन कर रहा है, मेरे शरीर का हर अंग, हर को पूणता में कार्य करता है जिसके लिए ईश्वर ने इसे कार्य करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विकृती को येशु की नाम पे मना करती हूँ, आमेन, मेरा संपूर्ण मानव शरी रचना विज्ञान, चया पच्चे और शरीर क्रिया विज्ञान, मसीह येशु में परिपूर्ण है, महिमा, हालिलुया, आमेन, पिता इश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता पुत्र इश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है मैं जानता हूँ, पवित्र आत्मा इश्वर मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ कि मैं जानता हूँ, शलोम